गुड इवनिंग ट्वेल्थीज। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं spotting का सेकंड पार्ट। ओके, जैसे कि मैंने फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी बनाया है और उसका लिंक जो है मैंने spotting का भी और बाकी के आपके बायो के प्रैक्टिकल्स के लिए भी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। आप वहाँ से जा कर के अपनी बायो का spotting फर्स्ट, सेकंड एक्सपेरिमेंट और साथ में बाकी की spotting एक्सरसाइजेस जो मैंने अभी कराई हैं वो आप पहले से जाके चेक कर सकते हो। और हम spotting के चार पार्ट बनाने वाले हैं, जिसमें से सेकंड पार्ट जो है वो मैं अब आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो अगर किसी बच्चों को कोई भी प्रैक्टिकल, एक मिनट, हम्म, ओके, तो आपकी प्रैक्टिकल्स में अगर आपको कोई भी किसी भी तरह का इश्यूज आ रहा है तो आप जाकर के प्रैक्टिकल सीरीज में पूरी बनाने वाली हूँ केमिस्ट्री की और बायो की, आप जाकर के चेक कर सकते हो। ठीक है बच्चों, चलो अब हम spotting का सेकंड पार्ट जो है वो हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो को प्लीज शेयर कर दो अपने दोस्तों को, कमेंट ज़रूर कर देना, लाइक कर देना और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। हम लोग आप लोगों के प्रैक्टिकल्स को बेटर बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और साथ में हमारे चैनल पर केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथ्स बाकी के वीडियोस भी अवेलेबल हैं, आप जा करके देख सकते हो। ओके, तो चलो वन फोर फोर पी की तरफ से आया, हेलो मैम। बीना देवी पूछ रही है मैम आप जो मैथ का बताए हैं वो एक्सरसाइज उसमें आएगा या बाहर से? मैंने मैथ्स के लिए एक वीडियो बनाई थी आपके लिए, तो उसमें आपके जो मैंने इंपॉर्टेंट एक्सरसाइजेस बताई हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप उन एक्सरसाइजेस को कर लोगे, वो मैंने बहुत सारे मैथ्स के टीचर से डिस्कस करने के बाद बताई, स्पेशली धनंजय सर से आपके, तो फिर आप उनको अगर कर लोगे तो आपका सेवेंटी टू एटी परसेंट जो है वो कवर हो जाएगा। अभी मैथ्स की बातें नहीं करते हैं, मैथ्स के सवाल मैथ्स की क्लासेस में पूछेगा, अभी हम बायो के प्रैक्टिकल्स की बात कर लेते हैं। ठीक है बच्चों, चलो सबसे पहले मैं आपसे नॉर्मली बात डिस्कस कर लेती हूँ। पहले मैं आपसे ये डिस्कस कर लेती हूँ कि आखिर आपके कितने मार्क्स का प्रैक्टिकल आएगा और आपको क्या-क्या तैयार करना है, जो मैंने बाकी की वीडियोस में भी किया है, तो एक बार शॉर्ट में बता देती हूँ। ठीक है, थर्टी मार्क्स का आपका प्रैक्टिकल आएगा, एक मेजर एक्सपेरिमेंट पाँच नंबर का, माइनर चार नंबर का, स्लाइड प्रिपरेशन पाँच मार्क्स में, spotting सेवन मार्क्स में, एक एक spotting वन वन मार्क्स की आएगी, प्रैक्टिकल रिकॉर्ड आपका फाइव फोर मार्क्स का आएगा, सॉरी, और आपकी जो प्रोजेक्ट आपको मिला है वो फाइव मार्क्स का आएगा। तो टोटल तीन आपके एक्सपेरिमेंट और सात नंबर आपके spotting के होंगे। ठीक है, क्लियर है सबको? Pinky thumbs up, okay.
अब देखो, अब एक एक्सपेरिमेंट एक बार ही हम देख लेते हैं, मतलब एक बार ही देख लेते हैं क्या क्या आपको करना है। देखो pollen germination आपका माइनर एक्सपेरिमेंट चार नंबर में आएगा, ऑलरेडी मैं करा चुकी हूँ। ऑनियन रूट टिप माइटोसिस पाँच नंबर में एक स्लाइड प्रिपरेशन में आएगा, करा दिया है, जा करके डिस्क्रिप्शन से लिंक देख के जो है आप देख लेना ये एक्सपेरिमेंट, ठीक है। साथ में ये मैं कराऊँगी पॉपुलेशन डेंसिटी एंड फ्रीक्वेंसी, ये आपका मेजर में आएगा। डीएनए एक्सट्रैक्शन आने के पेपर में चांसेस नहीं है आपके, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सेंट्रीफ्यूगेशन वगैरह की रिक्वायरमेंट होती है। एग्जाम प्रैक्टिकल के प्रोस्पेक्टिव से आपका स्कूल आपको इसको अरेंज कराए, ये बहुत ज़्यादा नामुमकिन है, ऑलमोस्ट तो नहीं कराएँगे, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं आपकी spotting की। spotting आपकी बहुत सारी है, ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुकी हूँ जो कि मैंने आपकी विंड और इंसेक्ट, देखो विंड, इंसेक्ट और बर्ड्स तीन है आपके सिलेबस में। बर्ड्स वाले आपके नहीं आएँगे, जो प्लांट्स हैं आपके विंड और इंसेक्ट वाले ही आ सकते हैं, जिस जो मैं करा चुकी हूँ। और आज इस वाले सेक्शन में जो ये पार्ट टू है हमारा स्पॉट्स का पार्ट टू, इसमें हम डिस्कस करेंगे आपसे क्या क्या डिस्कस करेंगे बच्चों, टीएस ऑफ टेस्टिस जो कि आपका माइक्रोस्कोप में परमानेंट स्लाइड्स, हम इस वाली spotting में डिस्कस करेंगे आपकी permanent slides, TS of testis, TS of ovary और टीएस ऑफ ब्लास्टुला, ठीक है। और वीडियो को एंड तक देखने के बाद आप देख लेना, आपको पांच मिनट भी नहीं लगेंगी चीजों को याद करने में और spotting को एकदम से आइडेंटिफाई करके लिखने में, ठीक है। तो इसीलिए वीडियो को एंड तक देखना और ध्यान से देखना, और जो जो मैं बता रही हूँ उसको बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है, और समझना कि मैं तुम्हें क्या समझाने की कोशिश कर रही हूँ। अगर एक बार वीडियो ध्यान से सुन लोगे तो एग्जाम पेपर में बिल्कुल भी रट्टा मार के जाने की जरूरत नहीं है तुम्हें, ना ही कुछ याद करके रट के जाने की जरूरत है बिल्कुल भी। एक बारी बस वीडियो को देख लेना और जब एग्जाम पेपर जिस दिन तुम्हारा हो प्रैक्टिकल उससे एक दिन पहले देख लेना, और जिस दिन तुम प्रैक्टिकल देने जाओगे उस दिन सुबह को भी देख लेना और अपने दोस्तों को भी रिकमेंड कर देना, ठीक है। हम क्लास स्टार्ट करें। चलो बच्चों मेरे को स्माइली भेज दो जल्दी से, जैसा कि हम रोज करते हैं, रोज का रूटीन फॉलो करते हैं, स्माइलीज भेज दो मेरे को ताकि मैं आगे आपका जो है ये spotting स्टार्ट करूं, ठीक है। चलो बच्चों जल्दी से, I am waiting. Okay okay okay, चलो अब हम आगे स्टार्ट करते हैं जो कि है टीएस ऑफ टेस्टिस, ठीक है। तो हम सबसे पहले अपनी पहली परमानेंट स्लाइड की बात करते हैं जो है टीएस ऑफ टेस्टिस। देखो तुम्हें ना ये देखने में कुछ ऐसा दिखेगा, जब आपको माइक्रोस्कोप में परमानेंट स्लाइड दी जाएगी देखने के लिए तो आपको माइक्रोस्कोप के अंडर लगा करके वो एक्सरसाइज देखनी है, या फिर मोस्ट प्रोबेबली आपको वो अरेंज करके ही देंगे, आपको सिर्फ उसको सी थ्रू करना है। तो आपको ऐसी देखो बच्चों, ऐसी स्लाइड देखने के लिए मिलेगी, देख रहे हो, ये ऐसा कुछ स्ट्रक्चर आपको देखने के लिए मिलेगा। ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं आपके, ठीक है। तो ऐसा आपको टेस्टिस देखने के लिए मिलेगा। इसको ध्यान से देख लो, क्योंकि जब आप इसको देख लोगे तो आप एक बारी बस आपको देख के आइडेंटिफाई करना है, उसके बाद ज्यादा इसको देखने में टाइम नहीं वेस्ट करना है तुम लोगों को। तुम लोगों को क्या करना है, अपनी शीट में लिखना है, क्योंकि सिर्फ एक मिनट मिलेगी लिखने के लिए, ठीक है बच्चों। तो ये जब देखोगे आइडेंटिफाई हो गया कि टेस्टिस है, उसके बाद ये देखो, अब ये वाला डायग्राम देख लो, ठीक है। ये डायग्राम जो जो मैं बता रही हूँ ना वो मेरे साथ साथ समझते चलो, उसके बाद कमेंट लिखना इज वेरी इजी, ठीक है, क्योंकि हमें टीएस सेक्शन एक्सप्लेन करना है। तो देखो सबसे पहले ये टेस्टिस है, मैं तुम्हें कुछ बातें बताती हूँ, मेरी सुन लो पहले ध्यान से, फिर समझ में आ जाएगा मैं क्या कह रही हूँ, ठीक। ये तुम्हारी टेस्टिस है, उसके ऊपर जो लेयर होती है ना, तीन लेयर होती हैं, ठीक है, तीन लेयर होती हैं, ठीक। कौन कौन सी होती हैं? ये होती है टीवी, टी ए और टीवी, ठीक है, टीवी, टी ए, टीवी मतलब ट्यूनिका वेजिनालिस, ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया और ट्यूनिका वेस्कुला, वेस्कुलोसा, ओके। तो आपकी टीवी, टी ए, टीवी तीन आपकी लेयर्स होती हैं टेस्टिस के ऊपर, ठीक है। उसके बाद आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये है सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स। ऐसे कम से कम 200 से 300 सेमनीफेरस ट्यूब्यूल तुम्हारे होते हैं टेस्टिस में, ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद ही क्या होता है, हमें हमारे सेमिनल ट्यूब्यूल के अंदर देखो क्या है, इसके अंदर ये क्यूबॉइडल सेल्स हैं, ये जो क्यूबॉइडल सेल्स हैं इनको हम कहते हैं जर्मिनल एपिथेलियम, ये जर्मिनल एपिथेलियम, ठीक है बच्चों। सेमिनल ट्यूब्यूल्स हो गए हमारे, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, उसके बाद हमारे पास क्या है, जर्मिनल एपिथेलियम। जर्मिनल एपिथेलियम के बीच में ये दिखाई दे रहा है, ये तो तुम्हारे क्यूबॉइडल सेल्स हो गए, अब इसके बीच में ये दिख रहा है पर्पल पर्पल कलर का, ये है सर्टोलाई सेल्स, ठीक है, सर्टोलाई सेल्स। अब ये तुम देखो, ये जो पिंक कलर की ये जो पर्पल सी दिख रही है सर्टोलाई सेल्स, इनके यहाँ पे ना स्पर्म्स चिपके हुए हैं, मतलब स्पर्म्स के जो हेड हैं वो इसमें एम्बेडेड हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये यहाँ से नूरिशमेंट ले रहे हैं, सॉरी ये क्या कर रहे हैं, यहाँ से नूरिशमेंट ले रहे हैं, ठीक है। तो जब ये यहाँ से न्यूरिशमेंट ले रहे हैं इसीलिए यहाँ पे ये एम्बेडेड हैं इनके सर। और हमें क्या दिख रहा है, बेसमेंट मेम्ब्रेन, जो कि मतलब सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के चारों तरफ है, ये हमें इतना लिखने की जरूरत नहीं है उसमें। तो जो मैंने समझाया समझ में आ गया, इतनी बातें समझ में आई, डायग्राम जो समझाया है, बस यही तो लिखना है, यही तुम्हें लिखना है। देखो तुम्हें कमेंट में क्या लिखना है, तुम्हें जो बातें अभी मैंने समझाई वही लिख देनी है। अब जैसे कि थ्री लेयर्स होती हैं, टीवी वेजिनालिस।
Albuginea, tunica vascularis, T V T A T V, ठीक है। 200 से 300 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं। क्यूबॉइडल जर्मिनल एपिथेलियम होता है जो कि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर लेयर होता है, लाइंड होता है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल जर्मिनल एपिथेलियम से। उसके बाद सर्टोलाई सेल्स होती है जिन्हें हम नूरिशमेंट सेल्स भी कहते हैं, और ये सर्टोलाई सेल्स भी सेम, अ, आपके सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर होती हैं जो कि नूरिशमेंट प्रोवाइड करती हैं आपके स्पर्म सेल्स को, है ना। और स्पर्म बंडल होता है जो कि अटैच होता है टू दी सर्टोलाई सेल्स, ठीक है। तो आपके यही पॉइंट्स आपको पेपर में लिख के आने हैं। सबको समझ में आ गए? अब समझ में आ गए हैं तो याद भी हो गए होंगे, है ना। चलो अब मेरे को ना जल्दी से एक स्माइली भेज दो जिन जिनको अभी तक क्लियर है, फिर हम आगे चलते हैं। चलो बच्चों जल्दी करो, वेटिंग। अच्छा मैं तब तक ना एक सवाल तुम लोगों से है मेरा, जो अब मैं देखती हूँ कि कौन-कौन जवाब देता है इस सवाल का, कि तुम्हारा टेस्टोस्टेरोन जो है वो कौन सी सेल्स से सिक्रीट होता है, कौन सी सेल्स हैं जो कि टेस्टोस्टेरोन को सिक्रीट करती हैं, मेरे को ये जवाब दो। देखती हूँ मैं कौन-कौन बच्चे रिप्लाई करते हैं, कौन कितना पढ़ रहा है। आज दूध का दूध पानी का पानी होता है, ठीक है। चलो smileys, I am waiting for smileys guys. Okay, one one four four P की तरफ से हमें स्माइलीज आ गई हैं और हम और बच्चों की स्माइलीज का वेट कर रहे हैं। जल्दी करो बच्चों, फिर हमें स्पॉट फोर भी डिस्कस करना है, पूरा दिन नहीं है हमारे पास वेस्ट करने के लिए, और तुम्हारे पास भी नहीं होगा ऑफ कोर्स, तुम्हारे बोर्ड के एग्जाम्स आने वाले हैं, तुम्हें पढ़ाई करनी है। चलो तुम लोग तो इररिस्पॉन्सिव हो, तो चलो हम आगे देख लेते हैं टीएस ऑफ ओवरी, ठीक है। तो देखो अगर हम टीएस ऑफ ओवरी देखते हैं जो कि हमारा है स्पॉट नंबर फोर बच्चों, तो आपको जब आप देखोगे, अ, माइक्रोस्कोप के थ्रू तो आपको क्या दिखाई देगा? माइक्रोस्कोप के थ्रू जब आप देखोगे ना तो आपको ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई देगा, देखो ऐसा।
ये डिफ्रेंशिएट अभी कर लेना, कभी टेस्टीज को ओवरी और ओवरी के टीएस सेक्शन को तुम टेस्टीज लिखाओ तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। तो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें ध्यान से देखना है। देखो ये ऐसा कुछ दिखाई देगा तुम्हारा टेस्टीज का क्रॉस सेक्शन, मतलब टीएस सेक्शन, ठीक है, ऐसा कुछ, मतलब बहुत सारे सेल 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 हैं एक दूसरे के साथ में बहुत ज्यादा अटैच्ड हैं, ठीक है। और अगर जो अगर तुम देखोगे टेस्टीज का तो उसमें क्या होगा, एक सिंगुलर स्ट्रक्चर होगा जिसमें छेद छेद बीच बीच में, मतलब होल कैविटीज टाइप कुछ तुम्हें दिखाई देगा, ठीक है। तो ऐसा सा जो तुम्हारा स्ट्रक्चर है वो तुम्हें ओवरी का विद इन स्लाइड जो है दिखाई देगा। ये परमानेंट स्लाइड्स का मैं तुम्हें दिखा रही हूँ, ठीक है। अब देखो, अब हम आगे चलते हैं। अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हें ये डायग्राम ध्यान से देखना है, और अगर तुम्हें ये डायग्राम समझ में आ गया ना, इसका मतलब ये है कि तुम्हें बहुत इजीली क्या हो जाएगा, तुम कमेंट भी बहुत इजीली कर लोगे। तो जैसे कि हमने टेस्टीज में किया था, हम ओवरीज में भी सेम करेंगे। हम क्या करेंगे, हम समझेंगे पहले कि आखिर ये डायग्राम टीए सेक्शन हमें बताता क्या है और इसमें क्या है। देखो सबसे पहले देखो इसके ऊपर लेयर, हम कोई भी, जब हम कोई भी स्ट्रक्चर पढ़ते हैं तो सबसे पहले हम उसके ऊपर लेयर देखते हैं। लेयर है इसके चारों तरफ सेल्स की लेयर है, इसको हम कहते हैं जर्मिनल एपिथेलियम की लेयर है, ठीक है। इसकी लेयर है जर्मिनल एपिथेलियम की, ठीक है बच्चों। अब इसके अंदर देखो एक ओवम था, यहाँ पर ओवम से स्टार्टिंग हुई, ओवम यहाँ पर गया, इसके ऊपर फॉलिकल्स बन गए, इसके चारों तरफ क्या हुए, फॉलिकल्स ग्रो हो गए। फिर जब जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है, इसके जो नंबर ऑफ फॉलिकल्स हैं वो बढ़ रहे हैं, देख रहे हो फॉलिकल्स का जो नंबर है वो बढ़ता जा रहा है। फिर फॉलिकल का साइज इतना बड़ा हो गया है, ठीक है। जब ये साइज बड़ा हो गया तो हम इसको कहेंगे ग्राफियन फॉलिकल, क्योंकि ये एक अल्टीमेट फॉलिकल बन जाता है जिसमें से हम, हमारा ओवम रिलीज होने वाला है, ठीक है। ये इसके अंदर जो कैविटी डेवलप हुई इसको हम कहते हैं एंट्रम, ठीक। उसके बाद ये यहाँ पर आया तो ये क्या हुआ, ये डिग्रेड हो गया क्योंकि इसके अंदर ओवम डेवलप हो रहा था। फिर इसका ओवम जो था वो रिलीज हो गया, ओवम आपका एग सेल है जो कि रिलीज हो गया। उसके बाद जो बाकी बचा पोर्शन है आप देख सकते हो डायग्राम में, वो बचा हमारा, वो बचा कॉर्पस ल्यूटम, मतलब वेस्ट। तो ये हमारा जो वेस्ट है ये अपने आप डिग्रेड हो जाएगा। तो ये ही हमारा ओवरी के अंदर काम चल रहा है, है ना। तो हमने ये देख लिया। अब हम इसके ऊपर कमेंट बहुत इजीली कर सकते हैं, कर सकते हैं बच्चों। आहिर, ओके, मतलब तुम्हारी आपस की कन्वर्जेशन हो रही है यहाँ पे। पिंकी जी हेलो, ओके।
यहाँ पे मैं तुम्हें को समझा रही हूँ, इस पे ध्यान दे लो, तुम्हारे प्रैक्टिकल्स अच्छे चले जाएंगे, प्रैक्टिकल्स में अच्छे मार्क्स आ जाएंगे तुम्हारे, ठीक है। कमेंट सेक्शन की हम अगर मैं बात कर लूँ, अब आपको कमेंट्स क्या देने हैं, जो कमेंट्स मैंने आपको बताए हैं वही। Lined with germinal epithelium, right guys, देखो लाइंड विद जर्मिनल एपिथेलियम, ठीक है। ओवम जो है वो surrounded with the follicular, follicular cells, ये बताया था मैंने आपको, ovum surrounded with the follicular cells, और जैसे जैसे फॉलिकुलर, फॉलिकल्स बढ़ेंगे वैसे वैसे क्या होगा, डेवलपमेंट होगा। तो यहाँ देखो जैसे जैसे ओवम मैच्योर हो रहा है वैसे वैसे फॉलिकुलर की जो लेयर है, फॉलिकल की जो लेयर है वो बढ़ रही है। फिर एंट्रम की कैविटी डेवलप हो जाएगी, ग्राफियन फॉलिकल बनेगा, है ना। तो अल्टीमेट फॉलिकल क्या बनेगा, ग्राफियन फॉलिकल, और इसके अंदर कैविटी डेवलप हो जाएगी जो कि है एंट्रम, है ना। अब हम देखें तो कॉर्पस ल्यूटम फिर जनरेट होगा, तो जैसे ही ओवम इसमें से रिलीज हो जाएगा, क्योंकि ये डेवलप हो चुका है, है ना बच्चों, क्योंकि ये डेवलप हो चुका है, तो यहाँ से कॉर्पस ल्यूटम जो है वो रिलीज हो जाएगा, निकल लेगा पतली गली से, ठीक है। Okay Ahir, sorry ma'am, sorry तो बेटा आपको होना चाहिए क्योंकि आपके प्रैक्टिकल्स हैं, आपके बोर्ड के एग्जाम आने वाले हैं, लेकिन आप बिल्कुल भी सीरियस नहीं हैं अपने बोर्ड के एग्जाम्स को लेकर के। अभी भी बच्चे आते हैं लाइव क्लासेस में, कमेंट सेक्शंस में एक दूसरे को आपस में कमेंट करते रहते हैं, पूरा टाइम ऐसे ही वेस्ट कर देते हो। देखो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ रहे हो, अपना ही बिगाड़ रहे हो जो बिगाड़ रहे हो। एग्जाम्स आ रहे हैं, तैयारी कर लो, मेहनत कर लो, कुछ तुम्हारा फायदा हो जाएगा, मेरा कुछ नहीं होएगा। मेरे बोर्ड के पेपर बच्चों बहुत पहले हो चुके हैं, ठीक है, और मेरे बहुत अच्छे मार्क्स भी आ चुके हैं, तो जो होने वाला है आपके साथ ही होने वाला है, ठीक है। आगे देखो टीएस ऑफ ब्लास्टुला हम देख लेते हैं, ठीक है बच्चों। अब देखो स्पॉट नंबर फाइव है हमारा ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ ब्लास्टुला, ठीक। तो हम इसकी भी स्टार्टिंग क्या करेंगे, पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि आपको स्लाइड में कैसा दिखने वाला है, परमानेंट स्लाइड में, ठीक है। परमानेंट स्लाइड में आपको ब्लास्टुला ऐसा कुछ दिखाई देगा बच्चों, ठीक, ऐसा कुछ, मतलब ऐसा कुछ एग टाइप है ये, और इसमें बीच में कुछ कैविटी टाइप्स आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो आप इसको देख के आइडेंटिफाई कर लोगे कि ये ब्लास्टुला है, ठीक। अब हमने जैसे अभी तक किया है, हम टेस्टीज और ओवरी का हमने डायग्राम पढ़ा और हम डायग्राम के हिसाब से फिर हम उस पर कमेंट्स पढ़े, तो जो कि आप इजीली उसके बाद अपने एग्जाम में लिख करके आ पाओगे एकदम सीधे सीधे, ठीक है। तो हम उसी तरीके से सिमिलरली यहाँ पर करेंगे। हम क्या करेंगे, पहले हम डायग्राम को अंडरस्टैंड करेंगे, ठीक है। तो हम देखो सबसे पहले डायग्राम अगर हम देखते हैं, इसके चारों तरफ जो लेयर है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं बच्चों ब्लास्टोडर्म, ठीक है। इसमें लिखा नहीं हुआ है, ब्लास्टोडर्म कहते हैं, ठीक है। इसके जो चारों तरफ आपकी लेयर है। फिर ये जो आपकी ब्लास्टुला है इसके अंदर कैविटी है।
कैविटी, हाँ ये लिखी कैविटी ऑफ ब्लास्टोसिस्ट, या फिर हम इसे कहते हैं ब्लास्टोकॉइल, ठीक है, ब्लास्टोसील मतलब। तो आपको पता है कैविटी को सील कहते हैं बायो की लैंग्वेज में, ठीक है। तो ये हो गया ब्लास्टो कैविटी की जगह हमने कह दिया इसको सील, सी ओ ई एल, ठीक है। तो यहाँ पर जो कैविटी हमने इसको कहा ब्लास्टोसील। उसके बाद ही इसके चारों तरफ एक लेयर दिखाई दे रही है आपको, ये रही सेल की, ये ब्लास्टोमियर्स हैं छोटे-छोटे जो कि एक दूसरे के साथ अरेंज्ड हैं चारों तरफ लेयर में, और इस लेयर को हम कहते हैं ट्रोफोब्लास्ट या फिर ट्रोफोडर्म, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे अंदर क्या है, इनर सेल मास है, इसमें भी क्या है, इनर सेल मास है, इसे हम कहते हैं इनर सेल मास। ये बच्चों डेवलप होगा तो क्या बन जाएगा आपका, आपका बन जाएगा एम्ब्रियो, ठीक है। तो ये क्या है, स्टार्टिंग में आपका कुछ भी नहीं होता है, मतलब ये आपका ओवम है, ओवम डेवलप होके आपका एम्ब्रियो बनेगा, तो ये है आपका इनर सेल मास, ठीक है। तो आपको ये ही चीजें एक्सप्लेन करनी है जस्ट जो मैंने अभी आपको बताई है। आपके कमेंट्स, आपको इतने ज्यादा कमेंट करने का टाइम भी नहीं मिलेगा, फाइव कमेंट्स मैक्सिमम इनफ होंगे आपके एग्जाम के लिए जो आपको आइडेंटिफिकेशन फीचर्स अपने spotting में बताने हैं, ठीक है बच्चों। तो आपको सबसे पहले क्या बताना है, देखो स्फेयर है साइज में, ये समझ में आ रहा है। एपिथेलियल कवरिंग जो होती है इसके चारों तरफ, उसको हम क्या कहते हैं, ब्लास्टोडर्म कहते हैं। ये अभी मैंने आपको बताया कि ब्लास्टोडर्म कहते हैं जो इसके चारों तरफ कवरिंग है एपिथेलियम की। उसके बाद जो कैविटी है उसको हम क्या कहते हैं, ब्लास्टोसील कहते हैं। ब्लास्टोडर्म के अंदर जो कैविटी है उसको ब्लास्टोसील कहते हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं जो आउटर लेयर है ब्लास्टोमियर्स की, उसको हम कहते हैं ट्रोपोब्लास्ट, है ना। ब्लास्टोमियर्स की जो आउटर लेयर है उसको हम क्या कहते हैं, ट्रोपोब्लास्ट या फिर ट्रोपोडर्म। और उसके बाद इनर सेल मास जो है वो आपको दिखाई दे रहा है जो कि अटैच्ड है ट्रोपोब्लास्ट के साथ, है ना, सॉरी ट्रोपोब्लास्ट के साथ आपका इनर सेल मास अटैच है। आपको यही चार पांच बातें बस आपने एग्जाम पेपर में लिख करके आनी है। ये डायग्राम ड्रॉ करके आ जाना जो मैंने आपको दिखाए हैं, यही डायग्राम आपको ड्रॉ करके आने हैं, ये वाले, ये वाला और ये वाला, ठीक है। ये तीन डायग्राम जब भी, अगर ये आपके तीनों में से कोई एक तो आएगा बच्चों परमानेंट स्लाइड में, तो आपको ये ड्रॉ करके आना है पेपर में। और जब आप ड्रॉ करोगे आपका डायग्राम याद होगा तो आपको इजीली कमेंट्स भी आते होंगे। तो वीडियो को दोबारा देख लेना एक बार, एग्जाम से पहले देख करके चले जाना, तुम्हारा एग्जाम पेपर बहुत अच्छा हो जाएगा। बायो का प्रैक्टिकल ज़्यादा कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। बाकी के spotting, अ, जो spotting के आपके एक्सपेरिमेंट्स हैं वो भी मैं आपके करा दूंगी, दो वीडियोज़ और रिलीज़ करूंगी जिसमें मैं आपको सारे spotting के जो आपके, अ, आ, मतलब जितने भी spotting के आपके स्पेसिमेंट्स हैं वो मैं सारे करा दूंगी, ठीक है बच्चों। अब ये देखो, ये मैंने एक बच्चे की नोटबुक से लिया है, ठीक है। ये आपको एग्जाम में इस तरीके से करना है, ठीक है। जैसे आपको स्पॉट सी मेंशन करना है यहाँ पे, उसके बाद आइडेंटिफिकेशन फीचर्स लिख करके आपको आइडेंटिफिकेशन फीचर्स लिखने हैं। इन्होंने बहुत कम लिखे हैं, आपको पांच लिखने होंगे। सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स आर प्रेजेंट, देखो मैंने तुम्हें ऑलरेडी बहुत शॉर्ट करके बताया, तुम्हें वही चीजें लिखनी है। और ऐसा एक सुंदर सा अच्छा सा डायग्राम बना आना जिस जो सुंदर सा आपने लेबल भी किया हो, तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे उसके ऊपर, ठीक है। आपके पूरे आएंगे spotting में मार्क्स। और बच्चों practical के मार्क्स आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं एक एक मार्क्स भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है आपके बोर्ड के एग्जाम्स के लिए। तो हम इतनी मेहनत आप लोगों के लिए कर रहे हैं, तो हमें थोड़ी सी इंपॉर्टेंस देते हुए प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अगर किसी भी तरह की आपको कोई भी इशू है, कोई क्वेरी है, तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को बता सकते हो। साथ में हम, अगर आप चाहते हो कि हम किसी और तरह की वीडियोस भी बनाएं, तो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। Thank you so much for watching the video. Bye bye, tata.